Hello everyone, today let we start class 6th chapter first food where does it come from. Students आज हम आप लोगों को CLASS 6 में चैप्टर फर्स्ट जो आपका दिया हुआ है food where does it come from means भोजन जो होता है आपका वो कहाँ से आता है। सो, इस चैप्टर के अंदर वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। सो स्टूडेंट्स वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको ये चीज़ समझ में आ जाए कि हम जो जो खाते हैं बच्चों वो कहाँ से हमें मिलता है। सो, आप लोगों को इस चीज़ का नॉलेज होना चाहिए। सो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस प्रकार की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। सो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। What did you eat at home today? आज आपने घर पे क्या खाया? Find out what your friends ate today. आपके दोस्त ने क्या खाया? Did you eat the same kind of food yesterday and today? क्या आपने आज और कल एक ही प्रकार का खाना खाया था? We all different kinds of food at different times isn't it? हम सब अलग-अलग समय पर अलग-अलग टाइप का क्या करते हैं, बेटा भोजन खाते हैं। ये बात क्या है, एकदम सही है, सभी को पता है ये तो। चलिए उसके बाद हम देखेंगे आगे का फूड वैरायटीज़ में। तो फूड वैरायटीज़ में हमें क्या-क्या लिखा हुआ है इस चीज़ को ज़रा ध्यान से देखिएगा बच्चों। ठीक है, लिखा हुआ है एक्टिविटी वन में, ask your friends in school about items they would be eating during a day. आपके दोस्तों से पूछिए जो स्कूल के समय में वो चीज़ें खाते हैं। See if you can also get information from friends staying in different state of India. आप वो दोस्तों से पूछ सकते हैं जो दोस्त आपके इंडिया के अलग-अलग स्टेट में रहते हैं। List all items in your notebook as given table 1.1 as you many friends as possible. जितने हो सके उन दोस्तों से आपको पूछना है बच्चों और उससे क्या करना है, टेबल में नोट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो टेबल 1.1 आपको मेंशन कर दी गई है। अब उस टेबल के अंदर हमें क्या करना है, क्या क्या मेंशन करना है वो उस चीज़ को हम देखेंगे बच्चों। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को दिया गया है टेबल में व्हाट डू वी ईट, आपने क्या खाया, लिखा हुआ है नेम ऑफ द स्टूडेंट्स या फ्रेंड्स। क्या वो आपका स्टूडेंट भी हो सकता है या फिर फ्रेंड्स में किसी का भी नाम लिख सकता हूँ, बट ये आपके लिए फॉलो करना है। तो आप अपने कोई भी जो फ्रेंड्स हैं उनका नेम यहाँ पे क्या करना है, मेंशन करना, और उन्होंने क्या खाया है बच्चों उसका नाम आपको यहाँ पे मेंशन करना है। सो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ फिगर में 1.1 में डिफरेंट फूड आइटम्स। चैप्टर में हम वही सीख रहे हैं कि हमें कौन-कौन से फूड कहाँ से क्या मिल रहा है, क्या फूड्स होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, सो हमें इसमें डिस्कस करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो बच्चों कि आपको जो फिगर मेंशन कर दी गई है, देखिए जहाँ पर आपको ये मेंशन की गई है, देखिए आप, ठीक है। उसके अंदर आप देख रहे हो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक इडली नज़र आ रही है, इडली सांभर नज़र आ रहा है आपको। एंड यहाँ पर आप देख रहे हो आपको फिश करी नज़र आ रही है और यहाँ पर आपको वेजिटेबल्स की कोई सब्जी नज़र आ रही है, मीन्स कोई भी सब्जी नज़र आ रही है। सो स्टूडेंट्स आप देख रहे हो यहाँ पर भी आपको अलग-अलग टाइप्स का जो फूड से देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब हम देखेंगे फूड के वैरायटीज़, ठीक है। फूड के वैरायटीज़ तो पढ़ रहे थे, अब आके हमें देखना क्या है, देखते रहिए, ठीक है। देखो लिखा हुआ उसमें बेटा, there seems to be much variety in the food we eat. हम खाते समय बहुत सारी अलग-अलग वैरायटी को देखते हैं। What are this food items made of, और हम सोचते भी हैं कि ये सब आइटम्स जो होती है फूड खाने की वो कहाँ से बनती हैं। Think about rice at home, सोचिए कि किस प्रकार से बेटा चावल घर में बनाए जाते हैं। We take raw rice and boil it in the waters. Two materials are ingredients are needed to prepare a dish a boiled rice. बच्चों आप लोगों को सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि जो राइस होता है मीन्स चावल जो होता है जो आप खाते हो वो कैसे बनाया जाता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको करना क्या होता है, एक कंटेनर लेना होता है, मीन्स कोई भी एक थाल मीन्स बर्तन टाइप्स का, उसमें आपको क्या करना होता है, एक पानी को रखना होता है। पानी जब तक बॉईल हो जाए मीन्स उबल जाए, देन आफ्टर हम लोग क्या करते हैं उसमें second ingredient that means rice को वहाँ पे रख देते हैं। मीन्स कौन सा राइस, तो रो राइस जिसे कच्चा चावल कहते हैं, ठीक है। कच्चे चावल को हम रखते हैं, उसके बाद हमारा बॉइल्ड राइस मतलब उबला हुआ चावल क्या होता है, प्रिपेयर हो जाता है। सो स्टूडेंट्स यहाँ पर आप लोगों को टू इंग्रेडिएंट्स की क्या हुई ज़रूरत पड़ी है। फिर लिखा हुआ है on the other hand some food items are made with many ingredients. आप लोगों को पता होगा बच्चों कुछ जो आइटम्स होते हैं, कुछ भोजन होते हैं जो बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स मीन्स उसमें बहुत सारी सामग्री डाली जाती है। जस्ट फॉर एग्जांपल जैसे हम लोग यहाँ पे लिखा हुआ है कि हमें वेजिटेबल्स करी बनानी हो तो उसमें हमें डिफरेंट काइंड्स ऑफ वेजिटेबल्स, अलग-अलग टाइप्स के वेजिटेबल्स की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद सॉल्ट की ज़रूरत पड़ेगी मीन्स नमक की, स्पाइसेस, ऑयल, सो मीन्स अलग-अलग टाइप्स की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे लोगों को पता होगा जिसको अच्छा ज़्यादा मीन्स स्पाइसेस अच्छा लगता हो वो ज़्यादा स्पाइसेस यूज़ करेगा, ऑयल जिसको ज़्यादा यूसेज होता है वो ज़्यादा डालेगा, जिसको कम वो कम डालेगा। बट यहाँ पर आपको ये चीज़ देखनी है कि यहाँ पर आपको कितने सारे इंग्रेडिएंट्स का यूजेस अलग-अलग टाइप से करना होता है। अब हम देखेंगे बच्चों एक्टिविटी टू में कि एक्टिविटी टू में आपको क्या दिया गया है, ठीक है। एक्टिविटी टू में आपको मैं यहाँ मेंशन किया हुआ है choose some of items you listed in the table 1.1 and try to find out what ingredients are used to prepare this. बच्चा यहाँ पर आपको देखना है कि आप कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स का नाम यहाँ लिख रहे थे, ठीक है। उसमें से यहाँ पर आपको क्या करना है कि कौन-कौन से उसमें इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं, ठीक है, उसका नाम यहाँ पे हमें लिखना है। Discussing with your friends and elders at home, आपके दोस्त या आपके घर में जो बड़े हैं उनके साथ डिस्कस करना है। List of them table 1.2 Some example are given here, eight some more items and listed. ठीक है बच्चों, यहाँ पर आप देख रख सकते हो, यहाँ पर आपको दिया गया है कि टेबल में कि फूड का आपको इंग्रेडिएंट्स लिखना है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ बच्चों, सबसे पहले रोटी एंड चपाती। सो स्टूडेंट्स, आप लोगों को पता होगा कि रोटी एंड चपाती, जिसको दूसरा नाम दिया चपाती, किस प्रकार से प्रिपेयर होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जरूरत किसकी पड़ती है बच्चों, आटा की। और आटा के बाद हमको किसकी जरूरत पड़ती है, सो वाटर्स की। इन दोनों इंग्रेडिएंट्स के यूजेस से ही हम क्या बना पाते हैं, रोटी बना पाते हैं। उसके बाद हमारा आता है दाल। तो सबसे पहले पल्सेस में दलहन की जरूरत पड़ेगी आपको, देन उसके बाद वाटर की जरूरत पड़ेगी बच्चों, सॉल्ट की, ऑयल की, घी या फिर स्पाइसेस। कुछ लोग ऑयल्स भी डालते हैं, कुछ लोग घी भी डालते हैं। एंड देन स्पाइसेस में हर आपके जो गरम मसाले होते हैं उन सब चीज़ों की आपको यूजेस पड़ती है। पेज में दिया हुआ बच्चों, what do we find, do you find some ingredients common for different today, discuss in class. क्या आपने जो खाया है उसमें से कुछ चीज़ कॉमन है। So where do this ingredients come from. अब हमें ये भी देखना है कि वो इंग्रेडिएंट्स हमें कहाँ से मिलता है। चलिए बच्चों, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आने वाला है जिसका हमारा नाम है बच्चों food materials and sources. Means food के कौन-कौन से सोर्सेस होते हैं, कौन-कौन से मटेरियल्स होते हैं, उस चीज़ के बारे में हमें पढ़ना है। तो बच्चों लिखा हुआ है, it may easy for us guys the sources of some of the ingredients that we listed in table 1.2। हमने 1.2 में अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स की बात की थी। जस्ट फॉर एग्जांपल, जैसे पार्टी मीन्स रोटी बनाने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। So that is the ingredients. फिर लिखा हुआ है fruits and vegetables for instance where do come from. आपको पता होना चाहिए कि फ्रूट्स और वेजिटेबल्स कहाँ से मिलते हैं। सो प्लांट्स ऑफ कोर्स आपको पता है वो चीज़ कहाँ से मिलती है आपको, तो प्लांट्स में से मिलती हैं। What are the sources of the rice of wheat, means चावल या फिर गेहूँ, ये हमें कहाँ से मिलते हैं। You may have seen paddy or wheat fields with row and row of plants. यहाँ पर जहाँ पर धान और गेहूँ के जो खेत होते हैं वहाँ पे हमें जो होता है बेटा राइस और वीट देखने को मिलता है। And then there are food items milk, eggs, meat which come from animals. और उसके अलावा भी बेटा आपको पता होगा कि एग जो हुआ, मिल्क हुआ, मीट, ये सब चीज़ें हमको मिलती कहाँ से, तो हमें एनिमल्स से मिलती है। तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या-क्या पढ़ा बच्चों, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जो हमारा फ्रूट्स वगैरह होता है ये हमें कहाँ से मिलता है, तो ये हमें प्लांट में से मिलता है बच्चों। उसके बाद हम बात कर रहे थे बेटा किसकी, गेहूँ की और चावल की, तो ये हमें कहाँ से मिलता है बेटा, तो ये आप लोगों को पता है ये हमें पेड़ी मीन्स गेहूँ हमें ये सब प्लांट में से मिलता है। उसके बाद हम बात करेंगे बेटा, जैसे हमारा एग हुआ, हाँ, उसके बाद हमारी हैन हुई मीन्स और मिल्क हुआ, ये सब के सब हमें कहाँ से मिलता है? तो ये हमें सब एनिमल में से मिलता है। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने फूड मटेरियल और उसके सोर्सेज को देख लिया है। आगे देखिए, एक्टिविटी 1.3 हमें दी गई है, ठीक है। एक्टिविटी 1.3 में दिया हुआ है, let us take the food items listed earlier and try to find out where they come from. यहाँ पर भी हमें क्या करना है, जो लिस्ट बनाई थी उसमें से हमें देखना है कि वो चीज़ कहाँ से आती है। The ingredients and their sources, some example are shown in the table 1.3। Fill in the blanks in table 1.3 and add more example to list. तो आप देख रहे हो बच्चों, यहाँ पर आपको फील्ड दिया गया है गेहूं का, और उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हो कि sources of grain paddy field with transported. आपको पता होगा बच्चों की जो चीज़ हम लोग फील्ड में उगाते हैं वो चीज़ हमारे ट्रांसपोर्ट होके वन प्लेस से सेकंड प्लेस पे जाती है, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है sources of food, so paddy field wheat grains transported. चलिए उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो बच्चों कि यहाँ पर आपको दिया गया है कि कौन कौन सी, जैसे लिखा हुआ है टेबल 1.3 में ingredient use to prepare food items and their sources. जैसे बात कर रहे हैं हम बेटा इडली की, तो इडली में सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ती है राइस की। तो राइस हमें कहाँ से मिलता है? तो प्लांट्स में से मिलता है। उड़द दाल, बेटा दाल जो होती है ये हमें कहाँ से मिलती है? तो ये भी हमें वहीं से मिलती है। सोल्ट आपको सी जो समुद्र था उसके पास से मिलती है। वाटर्स भी आपको रिवर्स में से मिलती है। चिकन करी बनाने के लिए सबसे पहले चिकन की जरूरत पड़ती है बेटा, तो चिकन हमें कहाँ से मिलता है? एनिमल्स में से। स्पाइसेस मतलब होता है गरम मसाले, ये भी हमें कहाँ से मिलती है? आपको पता होगा बच्चों, ऑयल्स घी वगैरह हमें प्लांट में से, एनिमल्स में मिलता है। तो इस प्रकार से हमें इसे फिल कर देना है बच्चों। स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए एक पर्सन है और एक लेडी है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है हिंट में, ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान दीजिएगा। लिखा हुआ है do not try taste unknown plants, means ऐसा कोई प्लांट जिसे आप जानते ना हो, मतलब जिसके बारे में आपको पता ना हो, तो around you to see if they are edibles, भले वो आपके खाने लायक हो। Some plants could be poisoner. देखिए बच्चों, इस टॉपिक के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट थिंग कही है जो आपको हमेशा याद रखनी है। कहा है कि किसी भी अननोन प्लांट्स जो भले आपके आसपास दिखते हो, भले खाने लायक हो, लेकिन उसे खाना नहीं चाहिए, क्योंकि कुछ प्लांट जो होते हैं पॉइजनर होते हैं, मीन्स उसमें जहर होता है जिसे आप खाने से मर भी सकते हो और मर ही जाओगे, because यहाँ पॉइजनर होगा वो 100% आप मर सकते हो। सो स्टूडेंट्स, आप लोगों को इस प्रकार के अननोन प्लांट्स को या अननोन कोई भी चीज़ हो जिसे आपको नहीं टच करना चाहिए। चलिए बच्चों आगे देखेंगे हम।
एक्टिविटी 4 के में, जिसमें हमें क्या लिखा हुआ है, चलिए एक्टिविटी 4 में देखो बच्चों लिखा हुआ है from all the food items you have listed in table 1.3 choose the items whose ingredients are obtained from plants. बच्चों इंग्रेडिएंट्स मैं आपको बार-बार समझा रहा हूँ, इंग्रेडिएंट्स में तो है सामग्री, मीन्स कोई भी चीज़ बनाने के लिए उसमें लगाई गई, उसमें डाली गई वस्तु, उसे हम क्या कहते हैं, इंग्रेडिएंट्स कहते हैं। Which part of plants identify this listed in food items and plants part show in the table 1.4। अब हम बात करेंगे बेटा एक्टिविटी 4 की। सो एक्टिविटी 5 में, एक्टिविटी 5 जो हम बात करेंगे, एक्टिविटी 5 में आपको क्या दिया गया है, लिखा हुआ take some of dry seeds moong or chana, put a small quantity of seeds in a container filled with water and leave this aside a day. आपको क्या करना है बेटा, मूंग के या चने के बीज लेने हैं, पुट ए स्मॉल क्वांटिटी और उस पर छोटी कम मात्रा में हमें क्या करना है, कंटेनर मीन्स कोई भी जैसे कंटेनर होता है उसमें पानी डालना है और उसे साइड में रख देना है। मीन्स एक कंटेनर लेना है जिसमें पानी डालना है और सीड्स या सीड जो होते हैं मूंग और चना के उसमें डाल देना है और उसे साइड में रखना है। दूसरे दिन next day drain the water completely and leave the seeds in the vessel. Vessel means होता है उस बर्तन में से हमें उसे निकालना है। Wrap them with a pieces of bed cloth and set aside. उसे गीले कपड़े में हमें रखना है और साइड में रख देना है। The following day do you observe any changes in seed. दूसरे दिन आप देखोगे उसमें किसी भी प्रकार का चेंजेस आएगा। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देखोगे आपको सिंपल जो चने के सीड्स रखे थे एंड then उसके बाद यहाँ पर ऐसे कन्वर्ट हो जाते हैं। बट ये है क्या, सो चलो जानते हैं आगे। देखिए लिखा हुआ है बच्चों यहाँ पे, देखिए आगे, A small white structure may be ground out of the seeds. Structure, white structure means चने के बाहर जो भी आपको white white जो स्ट्रक्चर दिखते हैं, so the seeds have sprouted, जैसे हम क्या कहते हैं बेटा स्प्राउटेड, जैसे हिंदी में बोलते हैं अंकुरित बीज। क्या बोलते हैं बच्चों, अंकुरित बीज जो वाइट कलर के निकलते हैं उसे स्प्राउटेड कहते हैं। If not wash the seeds in water, अगर आप उसे हम पानी में नहीं धोते हैं तो water leave them aside for another day, तो उसे साइड में रख दीजिए। अब देखिए आगे बच्चों क्या कहा है। चलिए यहाँ पर आप देख रहे हो बच्चों कि जो आपके चने का फोटो दिया गया है पिक्चर्स, तो चने में भी आपको इस प्रकार की सीन देखने को मिल रहा है, मतलब इस पर भी आपको स्प्राउटेड देखने को मिल रहे हैं। चना एंड इट स्प्राउटेड, चना और उसके अंकुरित बीज। Covered with a bed cloth, उसे गीले कपड़े से ढक दीजिए। The next day see if the seeds have sprouted, तो आप देखोगे उस पर भी आपको स्प्राउटेड देखने को मिलेंगे। After washing this sprouted seeds, after washing this sprouted seed, मतलब स्प्राउटेड सीड को धोने के बाद यू कैन ईट देम, उसे आप खा सकते हो। They can also be boiled, उसे आप उबाल सकते हो। And some spices and get a tasty snack to it, और उसमें आप टेस्टी मतलब स्पाइसेस वगैरह डाल के, मिर्च मसाला डाल के उसे आप स्नैक के रूप में खा सकते हो, मीन्स नाश्ते के रूप में। चलिए आगे देखते हैं बच्चों आप लोग। चलिए लिखा हुआ है do you know where honey comes from, क्या आप लोगों को पता है हनी कहाँ से आती है? आर how it produce, और किस प्रकार से उसे प्रोड्यूस किया जाता है। Have you seen a beehive where so many bees keep buzzing, क्या आपने बहुत सारी मधुमक्खियों का छत्ता देखा है जहां पर बहुत सारी मधुमक्खी भिन भिनाती है, मीन्स बजिंग करती है। बीस कलेक्ट नेक्टर, मक्खी जो होती है मधुमक्खी वो अपने नेक्टर के द्वारा फ्लावर्स में से शहद लेती है एंड कन्वर्ट इनटू हनी, और जिसे शहद में क्या करती है स्टोर करके रखती है। In their hive flowers and their nectars may be available only for the part of the year, और जिसे वो पूरी साल क्या करती है बच्चों यूज़ में लेती है। आगे देखिए फिर लिखा हुआ है bees store this nectar for this use all through the year when the finish such a view, जब तक आपको कोई भी ज़रूरत पड़ती है, मतलब किसकी बच्चा हनी की मीन्स शहद की, तो आप क्या करते हैं मधुमक्खी का छत्ते को देखते हैं और वहाँ से हम क्या करते हैं उस चीज़ को कलेक्ट करके स्टोर में कर लेते हैं, मतलब स्टोर कर लेते हैं उस चीज़ का। अब हम लास्ट आज का टॉपिक देखेंगे बच्चों, जिससे फिर आपका चैप्टर पूरा हो जाएगा। लिखा हुआ व्हाट डू एनिमल्स ईट, बच्चों एनिमल्स क्या खाते हैं। बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, इजी है, बट हमें ये नहीं पता होगा कि सारे एनिमल्स क्या क्या खाते हैं, तो उस चीज़ को भी हम लोग पढ़ लेते हैं कि एनिमल्स जो होते हैं वो क्या क्या खाते हैं बच्चों। तो देखिए एनिमल्स की बात कर लेते हैं हम लोग। तो लिखा हुआ है यहाँ पे स्कैरल्स ईटिंग नट्स, स्कैरिंग की बात कर रहे हैं, स्कैलिंग में समझते हो, स्कैरल मतलब होता है गिलहरी जिसे कहते हैं, वो नट्स खाती है छोटे छोटे। लिखा you will them surely be aware the food of animals eat, हम एनिमल्स के ईट से सब अवेयर होंगे। What about others animals, other मतलब अलग अलग एनिमल्स क्या खाते हैं। Have you ever observe what a squirrel, मतलब गिलहरी जो होती है वो क्या खाती है। पिजन कबूतर हुए, लीजर्ड हुए, are a small insect may be eating as their food. तो जैसे छोटे छोटे कबूतर जो होते हैं, छिपकली हो जो होती है, छोटे छोटे जीव जंतु जो फूड को खाते हैं। चलो आगे देखेंगे बेटा हम एक्टिविटी सिक्स में क्या लिखा हुआ है। चलिए लिखा हुआ एक्टिविटी सिक्स में हमें लिखना animals and their food, animals और उनके फूड क्या क्या होते हैं। तो सबसे पहले लिखा है बफेलो। तो बफेलो क्या खाती है बेटा, ग्रास खाती है, ऑयल केक खाती है, ग्रेन्स वगैरह खाती है। केट क्या खाती है, स्मॉल जैसे रेट क्या खाता है बच्चों। तो ये सब चीज़ें हमको यहाँ पे फिलअप कर देनी है। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों के लिए, ठीक है बेटा। लिखा हुआ है It is also given fill in the blanks in the table. Activity 7 में हम देखेंगे, जो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रूव होगा बच्चों। Have you look again at table 1.5 and group the animals enter here as follow. Place animals which only plants are plant product in group 1, this are called herbivores. बेटा हार्वियर्स क्या होता है? हार्वियर्स का हिंदी होता है बेटा हमारा शाकाहारी, मतलब इस प्रकार के एनिमल्स जो ओनली फॉर क्या खाते हैं बच्चों, फ्लावर्स खाते हैं, प्लांट्स खाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, हार्वियर्स कहते हैं। There are some animals which eat other animals, place things is group 2, this are animals are called carnivores. मतलब इस प्रकार के एनिमल्स जो बेटा क्या खाते हैं, अदर एनिमल्स को खाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, तो कार्निवोर्स कहते हैं। And do you find some animals which eat both plants and animals. कुछ ऐसे भी एनिमल्स जो होते हैं जो प्लांट्स को भी खाते हैं एंड एनिमल्स को खाते हैं, तो उसे हम ग्रुप 3 में काउंट करते हैं, जिससे हम क्या कहते हैं बच्चों, ओमनीवोरस कहते हैं। Prepare a table as in the table 1.6 and enter this separately in this 3 columns as so in the figure. जैसे हम बात करेंगे बेटा कि हमें यहाँ पे एग्जाम्पल देना है कि जैसे हमने दिया हार्वियर्स, तो हार्वियर्स में क्या है, काउ, उसके बाद हम अलग-अलग एनिमल्स का नाम दे देंगे। फिर कार्निवर्स में जो ऐसे एनिमल्स के नाम बताइए जो मतलब मांस खाते हैं, मतलब कार्निवरस और ओमनीवोरस, ऐसे एनिमल्स के नाम देने हैं जो दोनों खाते हैं बच्चों। तो ये सब चीज़ें हमें यहाँ पे देखनी है। चलिए यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, पहले wants to know where are you would place human being while filling table. लिखा है we know that there are many amongst us who do not get sufficient. आपको पता होगा कुछ ऐसे लोग भी होंगे जिन्हें ये सब चीज़ों का नॉलेज नहीं होगा, बट हम देखते हैं बेटा लास्ट आपका पेज रह गया है जिसमें हमें यहाँ पे लिखा हुआ है बच्चों कि food we need to find ways by which more food can be product in the country that will not the enough. We need to find ways to ensure that the food is made easily available to each others. आपको पता है कि बिना भोजन के हम जी नहीं सकते, इसलिए पूरी कंट्री में इसका यूजेस होता है और इसका इनफ मतलब इसका सफिशिएंट ना हो, इसलिए इसको अधिक से अधिक क्या किया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है। अब हम देखेंगे कीवर्ड्स। तो कीवर्ड्स में हमें देखना है कि कीवर्ड्स में किसका मीनिंग क्या होता है बच्चों। तो इंग्रेडिएंट्स, मैंने इंग्रेडिएंट्स का मीनिंग समाया, समझाया था आपको। इंग्रेडिएंट्स का मीनिंग क्या होता है बच्चों आपका, तो सामग्री, मतलब जो चीज़ हम चीज़ में यूज़ करते हैं। उसके बाद होता है एडिबल्स। एडिबल्स मतलब होता है खाने लायक। क्या होता है बेटा, खाने लायक वस्तु। नेक्टर्स मीन्स क्या होता है, जैसे मैंने कहा था कि फ्लावर में से पाए जाने वाले, बेटा क्या बताया मैंने, फ्लावर में से पाए जाने वाले ऐसे पदार्थ जिसे मधुमक्खी स्वीट जूस के रूप में क्या करती है, उसे चूसती है। उसके बाद आता है बेटा स्प्राउटेड सीड, जिससे हम क्या कहते हैं, अंकुरित बीज, ठीक है, जैसे हमने पढ़ा था उसमें। हार्वियर्स मीन्स मैंने आपको बता ही दिया बच्चों क्या होता है, तो होता है शाकाहारी।
कार्निवरस मतलब होता है बेटा आपका मिश्राहारी, मांसाहारी, एंड ओमनीवरस का मतलब होता है मिश्राहारी, जो चीज़ें दोनों खाते हैं। लास्ट आपका देखो समरी में क्या लिखा हो बच्चों, तो वो भी हम देख लेते हैं। लिखा है there is a lot of variation in food and eaten in different region of India. आपको पता है हमारे देश में अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग लोग खाना खाते हैं। The main sources of food plants and animals, जो मेन सोर्सेज आपका होता है वो प्लांट से होता है एंड किससे होता है बच्चों, तो एनिमल्स से होता है। Animals which eat only plants are called herbivores. देखिए जो डिफाइन मैंने लास्ट में पढ़ाई वो आपको यहाँ पे शॉर्ट में दी गई है। मीन्स इस प्रकार के एनिमल्स जो मात्र प्लांट्स खाते हैं उसे हम हार्बियर्स कहते हैं। Animals which eat only animals and called carnivorous. Animals which eat both plants as well other animals is called omnivorous. So student, इस प्रकार से आप लोगों का चैप्टर्स पूरा हो गया है। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो को समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। जब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल में। जय हिंद।